सुप्रभाद मेरे भाई और बहनों, भाई आथ थोड़ी सी चिटिंग कर लें, खहने का मतलब क्या है, बोल जाओं हम Chapter 1 Coordination कुछ भी पढ़ रहे हैं, मैं तुम्हें चिटिंग करने का बेस्ट तरीका बताऊंगा और उससे तुम्हें न ये सारे concepts clear हो जाएंगे, पर उससे पहले तुम्हें हमारा नारा याद है न, NCRT के खास, बाकि सब बकवास, चाहे CUET हो, चाहे Board हो, भाई, NCRT के language से direct आपके question suit के आते हैं, तो इसकी बिल्कुल गहराई में जाओंगा, lecture थोड़ा मेरा हमेशा की तरह लंबा होता ही है, बट भाई, अगर आपको बिल्कुल top- notch marks लाने, full marks लाने, अपने boards में, CUET में, अपने dream college पहुचना है, मैं भी SRCC वैसे ही पहुचा था, तो भाई, depth में घुसना पड़ेगा, एक lecture पढ़गे देख लो, अब अभी तक नहीं पढ़गे हो मुझसे, और तुम्हें guarantee देदूँगा, तुम्हें समझ में आ जाएग तुम्हें कुछ पढ़ी नहीं रखा, अब क्या हुआ, तुम्हारे दिमाग में बड़ा idea है, कि यार अपने दोस को call करता हूँ, जो कि मेरे जितने नलायक है, अपने 10 chapter आने हैं, दोनों 10 chapter आपस में आदे-आदे बाट लेंगे, और फिर exam वाले दिन cheating करा के पास हो जाएं है ना, तुमने दोस को call किया, उससे का भाई, 5 chapter तू कर ले, 5 chapter मैं कर लूँगा, 1 to 5 मैं करूँगा, 6 to 10 तू कर ले, तो भाई, यहां पे क्या हुआ, तुम दोनों ने क्या क्या, coordinate कर लिया, कि भाई, ऐसा करते हैं, एक बहुत बड़ा काम है, वर्क हमारा बहुत बड़ा ह है, और उस goal को achieve करने के लिए ना, उसको बाट लेते हैं, ताल मेल बिठा लेते हैं, और दोनों भाई करेंगे बड़िया अपनी must sitting, ठीक, अब क्या हुआ, एक्जाम वाले दम तुम दोनों जाके बैठे, तुम दोनों ने जब जाके बैठे, realize कि भाई, सारे के सारे जो question है ना, आपके chapter number six to ten से आये हैं, यानि कि आपका जो दोस ने पढ़ा हुआता, majority paper उससे आये, one, two, five से इतना कमाया है कि तुम पास भी नहीं हो पाओगे, अब भाई, तुम्हारे दोस की नियत पलट गई, उसने तुम्हारी तरफ देखा ही नहीं पूरे exam में, उसने अपना must झारी निट तो कर लिया, पर मैंने तेरे साथ, यार भाई, cooperate नहीं किया, और मिरे को ना, इस बात का बड़ा मलाल है, थीक है, यानि कि, हम दोने ने काम तो ढंक से बाट लिए, पर भाई, मेरा दिल से इन्मैने तेरी help नहीं करी, मेरा दिल मुकर गया, और मैंने तेरे को cooperate अब तु फेल हो जाएगा और में को दुख है और भाई मुझे प्लीज माफ कर दे अगले एक्जाम में ऐसा बिल्कुल नहीं होगा तो तुम्हारा भी दिल पसीज गया तुमने का चल भाई तिरको अगली बार एक मौका दे रहां बीटी मत करियो नेक्स टाइम और दोनों पढ़ाएंगे एक दूसरे को चिटिंग कराएंगे पर तुमने एक चीज रियलाइज करी कि भाई हम दोनों ने डिसाइड तो कर लिए चिटिंग करीगे हमने चैप्टर्स तो बाटा ही नहीं दोनों के दोनों भाई या बहुत बड़े काम को आपसे में बाट लिया और तुम दोनों ने तालमेल बिठाके अपना सारा काम बना लिया कॉपरेशन क्या है कॉपरेशन ये है जब दो लोग गिल से जुड़ते हैं जब दो लोग इच्छा रखते हैं कि हाँ भाई तुझे भी आता है कुछ मुझे भी आता है कुछ दोनों एक दूसरे की help करेंगे और काम बना लेंगे है ना तो coordination तो official काम को बाटना cooperation होता है दिल से एक दूसरे की मदद करना वो एक जस्बा रखना कि चल यार थोड़ा सा तू कम करता है या cooperation दोनों में से एक भी चीज़ ना होना तो जो team है वो अपना काम successfully achieve नहीं कर पाती है चलो अब भाईया इस चीज़ को दिमाग में रखते वे सबसे पहले तो हम पढ़ लेते है coordination की हमारी definition बहुत सिंपल सिया the process by which a manager synchronizes the activities of different department is known as coordination कहने का मतलब क्या है सबसे पहले हमेशा क्या बोलता हूँ पहले English सीखे और फिर Business Study सीखना synchronizes का क्या मतलब होता है वैसे देखो मैंने जो definition आपको example दे के समझाए तो मैं कहीं ना कहीं समझे आ भी गया होगा पर फिर भी Google देखके आना synchronize का वैसे इंजनरल छोटा सा simple मतलब है कि भाई जब बहुत सारा काम होता है ना उसको हम जल synchronize करते हैं मतलब उन दो कामों को अलग-अलग कामों हम एक साथ मिला देते हैं उन दोनों कामों को एक साथ चलाते हैं ताकि हमारा पूरा बड़ा गोल अचीव हो पाए यहां पर हमने बहुत बड़ा स्लेवर्स था दोनों ने बाट लिया और उनको एक साथ मिला दिया एक साथ चला दिया ताकि दोनों पास हो जाए तो अलग-अलग department के हैं बहुत सारे functions होते हैं अलग-अलग function होते हैं उन सब को मिलाना एक साथ जोड के चलना ताकि पूरा organization का goal achieve हो पाए यह होता है coordination अब देखो आगे क्या है इसके उपर और further note इनों ने क्या दिया हुआ है fancy सी language, easy सा मतलब coordination is sometimes considered a separate function of management it is however the essence of management for achieving among individual efforts ठीकेट, oh sorry for achieving harmony among individual efforts toward accomplishment of group goals अब कहने का मतलब क्या है देखो, मैं तुम्हें बताता हूँ तुम student हो, है ना तुम student हो, तुम school जाते हो तुम किसले जाते हो, पढ़ने के लिए जाते हो है ना, पढ़के अपने भाईया अच्छे number लाते हो, यह तुम्हारा as a student goal है, पर as a student तुम भाई, grooming भी करके जाते हो अपने बाल बना के जाते हो, अच्छे number पहन के जाते हो जूते polish करके जाते हो भाई, हमारे school पे तो अगर कोई बाल दंसे ना बनाए ना, तेल ना लगाता था तो उसके उपर सांडेगा तेल भरदिके डाल देते थे जब तो टी-शट ना भीगे तेल में तो इस तरीके से आपको पनिश की जाता था school में, क्यों? क्योंकि as a student अपर काम पढ़ना तो है बट इस बात को भी तो समझो हो, यार कि आपका uniform में रहना धं से groomed रहना, लोगों से अच्छे से बात करना, टीचर से तमीज से बात करना लडाई जगडा ना करना ये भी तो student होने का एक essence है आत्मा है अगर आप एक student हो कि ये चीज़े आप करो, अगर आप बहुत अच्छे नंबर भी ला रहे हो, पर आप हर किसी तो आप जगडा करे हो, market करे हो school में, तो आपका पढ़ना बेकारा आपके अच्छे नंबर लाना बेकारा है, पर धंगे student नहीं बन पाओगे, इसी तरीके से coordination, एक all the separate function माना आता है management का कि अलग से काम करना पढ़ता है, पर यह management का soul है, आप हर step पे, हर इंसान के साथ coordinate करते ही करते हो, अभी हम इस चीज़ को सीखेंगे भी, उसके बिना न आपके नहीं तो group goals अचीव होई नहीं सकते, अब आगे क्या पढ़ा हुआ है each managerial function is an exercise contribute individual towards coordination, coordination is implicit and inherent to all function of an organization मतलब क्या है, मैंने बिना कोई भी function हो, किसी भी level पे, top, middle, lower level पे, कोई भी हो, सब को करना है, coordination, और यह implicit है, यह inherent है, मतलब क्या है, ऐसा नहीं है, अलग से effort मार के कुछ, कि क्या कहते हैं, कुछ अलग से ही चीज़े होती है, आपको यह करना ही करना पड़ता है, मतलब यह करोगे ही, करोगे, नहीं करोगे, तो भया, दिक्कते होंगी, कैसे दिक्कते होंगी अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है, बहुत प्यारे-प्यारे examples लेगे हो आपके लिए, अब सबसे पहले तो, characteristics of coordination पढ़ लेते हैं, सबसे पहला क्या है, coordination integrates growth effort, coordination utilizes unrelated and diverse interests into purposeful work activity, अब बतलब क्या है, मैं सारी बात है भूल जाओ, मैं तुम्हें एक example दिखाता हूँ, देखो मेरे बारे में अगर तुम नहीं जानते हैं, मैं LinkedIn पर बहुत actively content बनाता हूँ वैसे, मैं Educaptain जो तुम YouTube channel और ये organization देखे हो, उसका founder हूँ, SRCC dropout हूँ I am Calcutta dropout हूँ, सुखदेव से मैंने अपनी bachelors करी भी है, right अब हमारे एक GK के faculty है Arnav sir, again सुखदेव से पढ़े हूए NIFT से MBA और I am Hemdabad से इन्होंने अपने course कर रखा है, एक advanced level, right भाई, ये एक बहुत बड़ी company world की एक top level company के associate director है, right अब समझो, क्या कहना चाहरा हूँ मैं यहाँ पे, देखो, Arnav sir क्यों पढ़ा रहे हैं, Arnav sir सिर्फ for the love of teaching पढ़ा रहे हैं यहाँ पे उनको कोई इनका ऐसा नहीं है कि भाई, वो बहुत earn कर रहे हैं या फिर कुछ बहुत उन्हें fortune मिल रहा है, इस वज़े से वो एडू captain पे जी के पढ़ाते हैं, या फिर current affairs पढ़ाते हैं, but मैं जो हूँ, on the other hand, मैं पढ़ाता of course for the love of teaching हूँ, but देखो यार, मेरे घर की जो दाल रूटी है, मैं जो रूटी खा रहा हूँ मेरा bread and butter भी पढ़ाने से चलता है, तो अब समझो, दो लोग हैं, दो लोग को गोल बिल्कुल अलग-अलग है, अर्नव सरका है कि भाईया मेरे को इतना है कि मैं बच्चों से connected रहूँ मैं अपनी art of teaching से connected रहूँ, मैं अपनी subject से connected रहूँ, इसलिए वो पढ़ा रहे हैं दिल से पढ़ा रहे हैं, मैं भी दिल से पढ़ा रहा हूँ पर मेरा कहिना का ये गोल ये भी है कि हाँ भाई, मेरा घर का दाल पानी चलता है, मेरे घरवालों नहीं करूंगा आके कि या तो सरफ इसी ले कर रहा हूँ, फिर बाद मैं आके कुछ घपला करूंगा जो करते ही है, ठीक है, but point being, दो लोगों का अलग-अलग interest है, है ना, दो लोगों अलग-अलग interest है, पर ये जो coordination है, ये coordination ही तो हमारे interest को एक direction दे रहा है, कि जहां पर अरणव सर और मैंने बाट के क्या बाद करी, for example, कि सर हमारा ना, इस साल के end का target है, चारलाग subscribers हो जाए, अब क्या है भाई, हम दोनों चाहे कितने भी अलग-अलग interest से हो, बट हम हम दोनों का focus अब इस तरह बढ़ चुका है, हमारा दूसरा goal क्या है, SRCC, सुखदेव, हमारे I am in door, last year हमारे बहुत सारे बच्चे पहुचे थे, SRCC, CVT में AR1 हमारे पढ़ाएवे बच्चे की rank की थी, ठीक है, बट हमारा goal क्या है, कि SR, इस सालना और बच्चे in top colleges में पहुचा नहीं, जितने हम last year पहुचा थे, उससे comparison में, है ना, तो अब क्या है, हम दोनों फिर उस तरीके से पढ़ाएँगे, चाहिए हम दोनों का goal interest कुछ भी हो, हम किसी भी reason से पढ़ा रहे हो, पर हमारा goal एक बन गया है, और उस goal की तरफ हम दोनों effort मारेंगे, ठीक है, तो यह जो अलग-अलग interest होते हैं, जिसकी वज़े से लोग organization को join करते हैं, उन अलग-अलग interest को, एक direction देता है, coordination, और यह हमने वैसे characteristics of management में पढ़ा था, cbsc मैंने तुम्हें बताया था न, ncrt लिखने वाले बहुत आल सी, वो यह point repeat करते नेंगे, अभी देखो और कितनी repetition है, तुम हरान हो जाओ कि देख देख का सी आईगी तुम्हें, अपना ही काम असान हो रहा है हमें क्या, coordination ensures unity of action, कहनेगा मतलब क्या है, मतलब क्या है, अब समझो बात को, देखो यार, एक organization में, अब आपका क्या होता है, मैं तुम्हें एक fun बात बताता हूँ, भाई, अगर किसी company को, हर department का देखो अपना-पना goal होता है, HR का होता है, लोग खुश रहे, sales रहता है, भाई, या पैसे जादा कमा ले, ठीक है, आपका operations का क्या काम होता है, कि भाईया, हम best से best service दे हमारे जो भी customers से उन्हें, पर अगर एक department पूरी company चलाना लगे, for example, Educaptor में, तुम्हें पता है, हम courses प्रोवाइड करते है, CUT, IP, MAT और सारे BBA, VMS, entrance के, पर, अगर हमारी पूरी organization, sales department चलाना चालू कर दे, तुम्हें पता है, कुछ time बाद Educaptor से कैसे call आएंगे, क्यों? क्योंकि sales department का क्या काम होता है? भाईया, पैसे कमाना, ठीक है, और ऐसा कुछ बेचने से ज़्यादा ज़्यादा प्रॉफिट है, सबसे ज़्यादा इस दुनिया का कड़वा सच क्या है? सबसे ज़्यादा पैसा और सबसे ज़्यादा जो volume है, वो किस काम में होता है लीगल काम में होता है, ठीक है? तो भाईया, जुआ, ये सारी drugs भी गहरा है ना, पर ये काम लंबे नहीं होते, बड़े नहीं हो पाते, क्यों? क्योंकि जैसे ये highlight होता है भाईया, जो होता है, मैं पकड़ा होंगा, अगर ऐसा कुछ होने लग गया तो मैं जेल में होंगा, यहाँ पर पढ़ाने की बज़ा है, पर कहने का मतलब क्या है? देखो, sales department का अपना goal है, ठीक है? teaching हमारे यहाँ पर teaching का अपना goal है, ठीक है? finance का अपना goal है, HR का अपना goal है, अब ये coordination ही तो है, जो सारे department को बिठा के समझाता है, sales वालों को समझाता है कि भाईया, हमें quality, हमे ये make sure करना हमारे बास quality बच्चा आके पड़े और हमें ये make sure करना है कि हम बच्चों को best से best चीज़ दे पाएं, अब इसका मतलब ये निए कि तुम कहीं अपने profit के चकर में, अपनी sales के चकर में कुछ भी बेचने लग जो, कुछ भी बोलना चालू कर दो, market में एक reputation है हमार पॉइंट में departments को जोड़ता है coordination, ठीक है, same बात, बट अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग angle से, ठीक है, अब आ जाते है हमारा अगला point का है, coordination is a continuous function, अब इसका क्या मतलब हो, बहुत simple सी बात है, coordination is not one time function, but a continuous process, it begins at planning stage and continuous till controlling, हमने management functions की बात करी थे पिछले lecture में, मैंने तु पूरे के पूरे chapter है, तो NCRT वालों से जागे पूचे लिखे ही हो है, ठीक है, but point क्या है, कि आपका, आपका, देखो, simple word बताता हूँ, मानो, बुर्ज खलीफा बनना है, तुम्हें एक मज़े की बात बता हो, Samsung ने बना है बुर्ज खलीफा, तुम्हें शायद ना पता हो, ठीक है, बुर्ज खलीफा बनना था, अब उसकी planning stage में उन्होंने कर लिया plan, कि भाई, हमें न, 50,000 labor चाहिए होगी अगले 10 साल में, अब मानो, planning करने वाले, जो top level managers थे, उन्होंने HR department को बताए नहीं, हमें 50,000 labor की जुरत पड़ेगी, अब जब labor की requirement आई, HR वालोंने का, भ staffing को भी, staffers को भी पता होना चाहिए, controlling department को भी पता होना चाहिए, फीक है, इस तरीके से पूरी organization में आपने जो भी plan किया, वो coordinated होनी चाहिए, यह, जो भी दिपार्टमेंट काम कर रहा है, कोई भी function काम कर रहा है, वो पूरी organization में पता होना चाहिए, तो एक continuous process है, यह चलता रहता है यह आपका planning process से start होता और आगे भागता ही रहता है ठीक है और functions of management वाला जब आप चारे function पढ़ लोगा और अच्छे से सब कुछ clear होगा ठीक अब आ जाते है हमारा coordination is an all-pervasive function अरे भाई आप तो तो में हसी आजाने चाहिए यह all-pervasive हम थे पहले कितनी बार पढ़ लियो और अभी तो और आगे कितनी बार पढ़ेंगे कहने का मतलब क्या है simple सी बात है by coordination हर जगे लगता है coordination is required at all level of management that are interdependent nature activities of various department it integrate the effort of different department at different levels होता क्या है अलग-अलग levels होते है अलग-अलग departments होते है हमने जो दो point पीछे पढ़ेते हैं उनको मिला के एक और point बना दिया जब अरस्ती का नया इनको खुद वो point मिलने रहे थे क्या बोलना है इन्होंने दो-दो-तिन-तिन point मिला के दुबार एक नया point बना दिया ठीक है अलग-अलग levels होते है अभी level का भी point पढ़ेंगे departments होते है एक organization में सौरे जितने भी लोग होते है उपर से नीचे, दाए से भाए ठीक है सब जगे all परवेसे वे हर जगे लगना है coordination हर किसी को करना है coordination अब आ जाते हैं हम आगे अगला point coordination is responsibility of all managers यहां पर क्या आगया है देखो manager हमने पढ़ा एक company में एक organization में बहुत managers होते है top level, middle level, lower level सारे managers को coordination करना है हमने पिछले lecture में restaurant business पढ़ा था संजीव कपूर सर का ठीक है अब भूल जाओ चलो मैं तुम्हें starting से यहां पर yellow chili में कुरकुरी भिंडी अब उन्होंने कुरकुरी भिंडी की पूरी recipe set कर दी कि इतनी भिंडी डलनी है इतनी देर तेल पर पकनी है इतना masala डलना है पूरी उन्होंने dish set कर दी पर समझो top level management में उन्होंने dish तो set कर दी पर middle level यानि कि जो actual restaurant को lead करने वाला manager है उसने धन से उसको follow नहीं किया या संजीव सरुन के top management धन से वो communicate नहीं हुई recipe तो क्या होगा भाई experience कराब होगा customers का तो इसी तरीके से हर level of manager की हर तरीके से responsibility है coordinate करना चाहे वो top पे हो top वाले को धन से communicate करना है middle वाले को धन से make sure करना है कि lower वा आपके हर manager के अपने अपने तरीके से coordination करना एक responsibility है और एक अब देखते हैं यहाँ पे मेरा favorite example है coordination is a deliberate function सबसे पहली चीज English सीखो BST बाद में सीख क्याना deliberate का क्या मतलब होता है मतलब कोई चीज जान बूच के करना ठीक है मतलब कोई चीज consciously करना कि भाई अगर कहीं भी miss कर दिया ना although हमने पड़ा उपर implicit भी होता है ठीक है करना ही करना पड़ता अगर नहीं करोगे ना तो फिर काम खराब हो जाएगा deliberate का क्या मतलब है यहाँ यहाँ पे कि भाई वही बात repeated है अगर तुमने जान के coordination नहीं किया तो काम खराब हो जाएगा कैसे होगा बहुत प्या दियो जैसे हुआ था देखो तुम्हें शाहद पता हो कि यूनाइटेट सेट में जो distance के measure करते हैं वह माइल्स में करते हैं हमारे जैसे इंडिया में किलो मीटर्स में करते हैं अब मैं टेक्निकालेटिक में नहीं जाओंगा पर इन्होंने अपने satellite का एक पार्ट जो है न वो एशिया से बन महिए था शैद एशिया किसी कैणों किया अब उन्होंने किया उन्होंने अपने measurement सारे km के according भेद दिये कि यह अश्य वह बहाएं सब्सक्रू ऑन्होंने सम्ज़ क्या कुणस में है जिस तरीके से वह नापते है उसी तरीके से श्रतकिक डज्या गई एक हजार करोड रूपे लग गए इतने बड़े-बड़े साइंटिस लगे पड़े हैं भाईया इतनी उन्होंने बड़ी-बड़ी क्यालकुलेशन करी और किसले वो स्पेस्क्राफ दूबा क्योंकि किसी ने किलोमेटर को एक छोटा सा फॉर्मॉला एक छोटी सी मल्टिप्ल करके माइल्स में ने कनवर्ट किया समझ रहे हो क्या था ये कोडिनेशन नहीं था दिल से तो मदद करना चाते थे कोपरेशन तो करी रहते भाईया दोनों के बीट में कोंट्राट था पैसे भी आने जाने थे ठीक है पर उन्होंने नहीं किया ना तो काड हो गए एक हजार क पताई दी, conscious and deliberate manner, consciously effort मार के करना पड़ता है नहीं तो कांड हो जाएगा, अब सुनो, हमारा अगला टॉपिक क्या है, importance of coordination, भाई, तुम सर पकड़ लोगे, तुम क्यों सर पकड़ लोगे, क्योंकि जो अभी हमने character six पड़े देना, उन्हीं को कही न कहीं उसी तरीके से repeat करा हुआ है, बस point यहाँ पर क्या है, देखो character six क्या है, कि भाई, तुमने देखा कि गाड़ी में break है, speed है, ये gear है, ये भाईया अपना handle है, अब importance में तुम actual बैठ के चला के देख रहे हुए, ये सब क्या काम है, कैसे use होता है, ठीक है, तो यार इतना difficult नहीं समनना, तो simple समनन तुम्हें कुछ effort फालतू नहीं मारना, बस क्या है, एक्जाम में अगर importance पूछले तो importance के point of view से लिखाना, जो heading है, और अगर correctors से पूछले तो correctors के point of view से लिखाना, बहुत simple होता है, तुम बिल्कुल confuse नहीं होगे, एक आदा sample पर देख की समझ में आ जाएगा, growth in size, कहने तो coordination की जुरुत पढ़ती है, यहाँ पर लिखा हुआ है, it is an important function to harmonize individual goal and organization, guide to coordination, ठीक, अब यहाँ मतलब क्या देखो, हमारा cheating वाले example था, भाई, तुम्हें दो लोग क्यों चुरुत पढ़ी, तुम्हें क्यों coordination, cooperation, इतना मत्था मार रहे हो, क्यों तुम दो लोग, क्योंकि लोग बढ़ते जाते हैं, जैसे से लोग बढ़ते जाते हैं, तो उनमें और ज्यादा, और ज्यादा एक अच्छे effective coordination जी जरुत पढ़ती है, और मैं तुम्हें एक बात बताऊ, मैंने first hand experience किया है, देखो मैं तुम्हारे आगे एक teacher हो, तुम्हारा बड़ा भाई भी हूँ But as an CEO of Educaptain, मेरे को ये भी देखना होता है, कि भाई, हमारे पास जो 10-12 लोग organization में काम कर रहे न, जब 2 लोग थे और आज 10-12 लोग है न, मेरे को ना निदा याद आ जाती है, क्योंकि हम ऐसी छोटी-छोटी गलतियां कर देते कभी का वार, मैं तुम्हें एक बड़ा funny सा incident क्या हुआ, भाई हमने न, एक वीडियो प्लान करी, जो बंदा हमारी वीडियो पोस्ट करता है, उसके तब्यत खरापती ही, तो वो न, मिटिंग से बीच में जल्दी चला गया, अब भुपिंदर सारों मैंने वीडियो पूरी प्लान कर ली, टाइटल, थम्नेल, टॉपिक सब डिसाइड कर लिया, पर जब वीडियो पोस्ट करने की बात आई न, तो रात को वीडियो पोस्ट नहीं हुई, मैं कल सब उटके देख रहा हूँ, भाई, अब वीडियो नहीं पोस्ट हुए, मैंने विनित को कॉल किया रहा है, भाई, आपने बताईग नि, तो ऐसी बे अब क्या मैं तुम्हें बताऊं, पड़ा तो लिये, भाई, अलग-अलग डिपार्टमेंट होती है, इसलिए, कोडिनेशन इंपोर्टन है, क्योंकि अगर ये डिपार्टमेंट इन डिवीजन सब के जो अलग-अलग effort है, वो एक डिरेक्शन की तरफ नहीं भड़े, सब ड जाएगी, क्योंकि अलग ही डिरेक्शन में हो, चली जाएगी sales department, drugs बेचने पर आगया, तो पूरी company बंद हो जाएगी, सब जेल में पड़ेवे होंगे, ठीक है, अब अगला जो point अब वो interesting है, specialization, होता क्या है, जब एक organization बड़ी हो जाती है, देखो, अभी again, तुम से हमारे में HR कोई नहीं है, ठीक है, मैं ही हूँ, HR चिंटू लाल है, और वो चिंटू लाल मैं ही हूँ, HR का क्या काम होता है, make sure करना, सारे employees खुश है, उनके time से salary जा रही है, उनकी सारी problems address हो रही है, पर company जब बड़ी होगी, तो HR manager भी आएगा है, क्योंकि मैं नहीं कर हुआ, हमारी organization जैसे थोड़ी सी बड़ी हुईती है, हमने एक YouTube का consultant लेके आए, जिनको कहीं सालों से YouTube पर काम करने का experience है, उन्होंने एक चीज अब्जर्व करी, हमारे सारे competitors के channel, उन्होंने का भाई, तुम बड़े, तीजी से grow इसले नहीं कर रहे है, क्योंकि जब कोई update आ हमसे नहीं होता है, यह सब, कि date sheet आई नहीं होता है, तो होता क्या है, अब समझो बात को, specialist आ जाते हैं एक organization में, जो बड़ी होती है, specialist usually think that they are the only, they only are qualified to evaluate, judge and decide according to their professional criteria, अब specialist क्या होते हैं, उनकी बंदर बहुत ego होते हैं, वो बहुत पढ़ लिखके, बहुत experience के बात specialist बने होते हैं, तो उनको लगता है कि भाई, मेरा ही criteria ठीक है, है ना, तो होता क्या है, they do not take advice or suggestion from others in matters of pertaining to their area of specialization, ठीक है, वो किसी और से सलाही नहीं लेते, कि भाईया क्या करन है, उनके matter में क्या करें, वो अपनी अपनी में चलते हैं, दुन में, this often leads to conflict among different specialists as well as others in the organization, तो इसी वज़े से क्या होता है, उस ego fight में न, क्या कहते हैं, सब organization में अलगला लोगों से और आपस में वो भिड़ जाते हैं, और फिर coordination की तभी जुरत पढ़ती है, कि भाईया करे क फिर क्या हुआ, हमने धन से coordinate नहीं किया था, एक दूसरे को goals clear नहीं था, एक दूसरे के, तो ultimately हमें specialist को, consultant को हटाना पड़ा, क्योंकि यह obvious ही बात है, हमारी organization में मेरी चले ही, ठीक है, but point being, specialist आपस में बहुत अड़ते, ego battle हो जाता है, और अगर coordination ना होना, तो ego battle में बहुत हो जाती है, तो यह specialist जब आ organization में आने चलू हो जाता है, तो और ज़्यादा coordination की जरूत होती है, ताकि किसी ego ना hurt हो जाए, ego hurt हुई, तो जगड़ा होता है, ठीक है, अब management in the 21st century, कुछ नहीं इससे कुछ नहीं आना, chapter हो गया, खतम हो गई हमारी, बल्ले बल्ले, याद रख उसमें हर वीडियो में minimum 10,000 views हो, तो भाई उस सपने को पूरा कराने के लिए, इतना सा contribution कर देना, अपने whatsapp groups पे ये वीडियो डाल देना, अपने दोस्तों को भेड़ देना, कि यह सर बड़ा next level पढ़ा आने, जाके पढ़ लो, इससे तो मैं जिन्दगी में भूलोगे lectures को ठीक है, तो best of luck guys, and bye!